Health and beauty tips और प्रोडक्ट रिव्यू के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए नए वीडियो नोटिफिकेशन के लिए। Hello friends, welcome back to be healthy channel. अगर आप झड़ते और टूटते बालों से परेशान हैं और आपने बहुत सारे शैम्पू और तेलों का यूज़ कर लिया है और आपके जो झड़ते और टूटते बाल हैं रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, तो आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा फार्मूला बताने जा रहा हूं, एक ऐसा नायाब ज़बरदस्त फार्मूला बताने जा रहा हूं जिसका यूज़ करके आप अपने झड़ते और टूटते बालों को पहले दिन से ही उसमें आपको रिज़ल्ट मिलने लग जाएगा। वो पहले दिन से ही झड़ना और टूटना रुक जाएंगे। अगर आपने लगातार इसको सात से पंद्रह दिनों तक यूज़ कर लिया तो आपके जो झड़ते और टूटते बाल हैं वो एकदम से बंद हो जाएंगे। इसके साथ साथ आपके बालों में मजबूती आ जाएगी और नए बाल उगने लग जाएंगे। अगर समय से पहले आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं वो भी सफ़ेद होना बंद हो जाएंगे। तो चलिए अब मैं आपको उस फॉर्मूले के बारे में बता देता हूं जिसको बहुत ही आसानी से आप अपने घर पे करके इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। इस फॉर्मूले के लिए हमें चाहिए नींबू का रस, तेजस तैलम जो पतंजलि का मिलता है मार्केट में, बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा, पतंजलि स्टोर पे मिल जाएगा या नहीं तो किसी भी मेडिकल स्टोर पे ये बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। एलोवेरा जेल लेना है, अगर आपके घर में नेचुरल एलोवेरा जेल है तो उसका यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो कोई भी मार्केट का आप एलोवेरा जेल ले सकते हैं। इन चीज़ों का हमें दो तरह से यूज़ करना है अपने बालों में। पहला हमें एक सीरम बनाएंगे, उसका अपना अपने बालों में यूज़ करना है नहाने से पहले। तो चलिए सबसे पहले उस सीरम को बना करके देख लेते हैं कि आप उसको कैसे बनाएंगे। तो इसके लिए बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको एलोवेरा जेल लेना है किसी बर्तन में, जितना आपके बालों में लग जाए उतना ही आपको एलोवेरा जेल लेना है। उसमें आपको नींबू का रस मिला लेना है। अगर एक चम्मच एलोवेरा जेल लेते हैं तो आधा चम्मच आपको नींबू का रस चाहिए। इस प्रकार से एक सीरम तैयार करना है और इस सीरम को आपको सुबह में यूज़ करना है। नहाने से एक घंटे पहले अपने बालों में अच्छे से मसाज करना है। पहले जड़ों में इसका मसाज करना है, उसके बाद पूरे बालों में इसका मसाज कर लेना है। इसके बाद इसको एक घंटे के लिए छोड़ देना है। उसके बाद आप किसी भी शैम्पू का यूज़ करके बालों को अच्छे तरीके से धो करके नहा लेंगे। नहाने के बाद बाल जब सूख जाएंगे तो उसके बाद हमें एक मिश्रण तैयार करना है तेजस तैलम का, और उसमें थोड़ा सा हमें अगर एक चम्मच हम तेजस तैलम का लेते हैं तो 10 से 12 बूंद हमें नींबू का रस चाहिए। चलिए मैं उसको कैसे बनाएंगे उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तेल और नींबू का मिश्रण बनाने के लिए, इस फार्मूले को बनाने के लिए आपको सबसे पहले किसी बर्तन में तेल लेना है। अगर एक चम्मच के बराबर अगर आप तेल लेते हैं तो इसमें आधा चम्मच के बराबर आपको नींबू मिक्स करना है। इस तरीके से आप इसमें नींबू मिक्स कर लीजिए। तेजस तैलम में एक प्रकार का ये भी सीरम बन जाएगा। इस सीरम को, इस तेल को, जो ये तेल और जो नींबू का मिश्रण है, इसको अपने सूखे बालों में जड़ों से लेकर के पूरे बालों में अच्छे से मसाज करके मिला लेना है। ज़्यादा ज़ोर से नहीं रगड़ना है और इसको कम से कम छः से सात घंटों के लिए छोड़ देना है। यही प्रक्रिया जो सुबह वाली प्रक्रिया है आप शाम को भी कर सकते हैं, नहीं तो अगर आप शाम को ये प्रक्रिया करते हैं तो रात भर इस तेल को अपने बालों में लगे रहने देंगे और सुबह में आप शैम्पू से नहा करके इस तेल को फिर से दोबारा से लगा सकते हैं। ये जो प्रक्रिया है एक ऐसा फार्मूला है जो आपको रातों रात आपके झड़ते बालों से छुटकारा दिला सकता है। और अगर सात से पंद्रह दिन तक आप इसका लगातार यूज़ कर लेते हैं तो आपके जो झड़ते टूटते बाल हैं वो आसानी से रुक जाएंगे, बिल्कुल ही रुक जाएंगे। ये मेरा खुद का अनुभव है, मेरे बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे थे, मैंने इसको यूज़ किया है और इसका बेनिफिट मुझे पता है। मैं आपको ये विश्वास दिला सकता हूँ कि ये बहुत ही आ, आ, कारगर नुस्खा है। इसका आप यूज़ करके आपके झड़ते टूटते जो बाल हैं उससे निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं फिर नए वीडियो में नई जानकारियों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।